Hey guys, welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं आपको पुरानी कुर्ती की लंबाई बढ़ाने का एक तरीका बताऊंगी। इसके लिए मैं एक बॉर्डर का डिज़ाइन तैयार करूंगी जो कि बहुत सिंपल है। तो यहाँ पर ये पुरानी सर्दियों की कुर्ती है और इसकी लंबाई है 42 इंच। मुझे इसकी लंबाई 48 इंच चाहिए आजकल के fashion के हिसाब से, क्योंकि थोड़ी सी लंबी कुर्तियाँ ज़्यादा fashion में हैं, तो तकरीबन छः इंच लंबाई हमें इसकी बढ़ानी होगी। तो लंबाई बढ़ाने के लिए मैंने एक तो ये चौड़ी लेस ली है, इसकी चौड़ाई है तकरीबन तीन इंच। वैसे तो इस तरह की लेसेस छः इंच चौड़ी भी मिल जाती हैं, लेकिन मुझे इतनी चौड़ी नेट की लेस घेरे पर नहीं लगानी थी, इसलिए मैं तीन इंच चौड़ा बॉर्डर कपड़े से तैयार करूँगी। तो यहाँ पर मैंने कमीज़ की कढ़ाई के रंग के हिसाब से रेड कलर का फैब्रिक लिया है। छः इंच चौड़ा मैंने ये फैब्रिक लिया है। अब इस फैब्रिक और लेस को मिलाकर मैं टोटल छः इंच चौड़ा बॉर्डर बनाकर तैयार करूँगी। तो सबसे पहले हम इस फैब्रिक को बीच में से फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से, और इसकी किनारी पर हम सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पर मैं सिंपल कॉटन का फैब्रिक इस्तेमाल कर रही हूँ। आपके पास जो भी फैब्रिक पड़ा हो आप वो ले सकते हैं। आपके कमीज़ के प्रिंट या कढ़ाई के रंग के हिसाब से कोई भी फैब्रिक आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो इस तरह से मैंने इसको बीच में से फोल्ड कर लिया है। अब हमें लेस को इसके ऊपर इस तरीके से रखना है। ये देखिए, बिल्कुल इसके ऊपर रख दिया है और लेस की जो राइट साइड है वो ऊपर की तरफ हमें नज़र आ रही है। और लेस को हमें थोड़ा सा बढ़ा के रखना है। फैब्रिक थोड़ा सा हमारा अंदर की तरफ होना चाहिए, लेस थोड़ी बाहर की तरफ। I hope आपको समझ आ रहा होगा। और यहाँ पर मैंने एक सिलाई लगा दी है इसके ऊपर इस तरह से। कपड़े को हमें थोड़ा नीचे की तरफ, अंदर की तरफ इसलिए रखना है ताकि इसके ऊपर जो एक्स्ट्रा धागे हैं वो लेस के ऊपर बाहर नज़र ना आए। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसको सिल दिया और अब हम इसको इस तरह से सीधा कर लेंगे और एक सिलाई यहाँ पर लगाएंगे इस तरीके से। इस तरीके से इस लेस को अटैच करने पर बॉर्डर की पिछली तरफ भी फिनिशिंग बनी रहेगी और धागे नज़र नहीं आएंगे। अब हम इस बॉर्डर के बीच में एक ब्लैक कलर की पट्टी लगाएंगे। इसके लिए मैंने दो इंच चौड़ा ब्लैक कलर का कपड़ा कट किया है और अब इसे इस तरह से दो बार फोल्ड करेंगे और एक कच्चा टांका इसके बीच में हम लगा देंगे। और इस तरह से तकरीबन पॉइंट सेवन इंच चौड़ी ब्लैक कलर की एक पट्टी हमारे पास बनकर तैयार हो जाएगी।
तो ये पट्टी हमारे पास बनकर तैयार हो गई है। अब इस पट्टी को हम बॉर्डर के बीच में लगाएंगे। तो इस तरह से इस ब्लैक पट्टी को हम बॉर्डर के रेड वाले हिस्से के बिल्कुल बीच में लगाएंगे। इससे बॉर्डर का खालीपन थोड़ा सा दूर हो जाएगा। आप चाहें तो इस रेड पट्टी की जगह एजिंग वाली कॉटन की लेस भी लगा सकते हैं ब्लैक कलर में, या फिर जो भी आपके कुर्ते का कलर है उसी कलर में। तो यहाँ पर ये बॉर्डर मैंने फ्रंट और बैक के लिए इकट्ठा ही तैयार कर लिया है। बॉर्डर की लंबाई आपको अपने घेरे की चौड़ाई से थोड़ी सी ज़्यादा ही रखनी है। अगर आपका घेरा है 20 इंच तो फ्रंट और बैक का घेरा मिलाकर बनता है 40 इंच, तो आपको तकरीबन 48 इंच लंबा बॉर्डर तैयार करना है घेरे के आगे और पीछे लगाने के लिए। तो अब हम अच्छे से इस बॉर्डर को प्रेस कर लेंगे। तो प्रेस करने से इसके अंदर जो बल पड़े हुए हैं वो थोड़े से निकल जाएंगे और साथ ही एक्स्ट्रा धागे भी हमें कट करने हैं। बॉर्डर के अगली तरफ तो मैंने प्रेस कर लिया है, साथ ही हम पिछली तरफ भी प्रेस कर लेंगे। इससे हमारी फिनिशिंग और भी बढ़ जाएगी। ये देखिए छोटे-छोटे जो बल इसके अंदर पड़े हुए हैं ये प्रेस करने से निकल जा रहे हैं इस तरीके से। अब यहाँ पर हमारा ये बॉर्डर बनकर तैयार हो गया है और इसकी चौड़ाई तकरीबन साढ़े पाँच से छः इंच हमारी तैयार हो गई है। अब हम इसको अपनी कुर्ती के पल्ले पर लगाएंगे। तो इस तरीके से हमें बॉर्डर को लगाना है। थोड़ा सा बॉर्डर छोड़ देना है इस तरह से और इसके आगे से हम कुर्ती के ऊपर इस बॉर्डर को अटैच करेंगे। ये देखिए नीचे दबाकर इस कुर्ती के ऊपर मैं इस बॉर्डर को अटैच कर रही हूँ और बारीक बखिए से बहुत ही सफाई से हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। बॉर्डर अटैच करते हुए बिल्कुल भी खींचना नहीं है, ना तो कुर्ती के पल्ले को और ना ही बॉर्डर को। अगर आप खींच के लगाएंगे तो सफाई नहीं आएगी। अब ये जो एक्स्ट्रा बॉर्डर है इसको अंदर की तरफ इस तरह मोड़ेंगे और एक कच्चा टांका लगा लेंगे यहाँ पर। और इसी तरह हम दूसरी तरफ से भी बॉर्डर को मोड़ देंगे और एक कच्चा टांका यहाँ पर लगा लेंगे। तो इस तरीके से ये बॉर्डर मैंने अच्छे से यहाँ पर लगा दिया है। अब इसके ऊपर हम तुरपाई कर देंगे और कच्चा टांका निकाल देंगे।
तो ये देखिए, यहाँ पर अगले और पिछले हिस्से का बॉर्डर हमारा कुर्ती पर लग गया है। ये देखिए, इस बॉर्डर को लगाने के बाद कुर्ती की लंबाई भी बढ़ गई है। ये देखिए, तकरीबन 48 इंच लंबाई हमारी कुर्ती की बनकर तैयार हो गई है। और इस बॉर्डर को लगाने से कुर्ती में एक कलर भी ऐड हो गया है, जिससे थोड़ी ब्राइट भी लग रही है। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें, ताकि आपको मेरे videos के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। साथ ही आप मुझे Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.